एक बार फिर से आप सबका स्वागत है SINGH AUTO ZONE के नए एपिसोड में। दोस्तों, जैसे आपने देखा टाइटल में कि अब भारत में बनेगी solid state batteries, made in India solid state batteries. बिल्कुल सही सुना आपने दोस्तों, बड़ी खबर है, गुड न्यूज़ है, या हम कह सकते हैं ग्रेट न्यूज़ है। वैसे भी कमेंट में तकरीबन हर रोज़ पूछा जा रहा है कि सर आपने कई बार सोलिड स्टेट बैटरीज पर अपडेट दी हैं, तो आखिरकार भारत में ये TECHNOLOGY कब आएगी? तो बिल्कुल दोस्तों, आखिरकार जो वेट था वो ख़त्म हुआ। New Delhi based Omega seiki mobility, उन्हें हाल में एक एमयू साइन किया है यूएस बेस्ड C4V company के साथ, जो कि मास्टर है या हम ग्लोबल लीडर कह सकते हैं सोलर स्टेट बैटरीज बनाने में। और दोनों मिलकर भारत में सोलर स्टेट बैटरीज TECHNOLOGY से जुड़ी जो बैटरीज हैं उनको बनाएँगी। और इस जॉइंट वेंचर के अंडर ये पहली ये कंपनीज होगी जो भारत में अंडर, अ, पीएलआई स्कीम, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का 1800 करोड़ की जो स्कीम है, उसके अंडर पहली कंपनीज ऐसी होगी जो इन सोलर स्टेट बैटरीज को मिलकर भारत में बनाएँगी। ऑलरेडी, अ, इस जॉइंट वेंचर की कई स्टेट्स के साथ बातचीत चल रही है प्लांट सेटअप करने के लिए जो प्लॉट है उसके लिए बारे में, अ, ताकि जो भी वहाँ पे अदर्स बेनिफिट इनको मिल सकते हैं, इंसेंटिव या अदर ऑफर्स देखते हैं कौन से स्टेट में फाइनल होता है, जो भी अपडेट आएगा आपके साथ शेयर करता रहूँगा। उनकी प्लानिंग है कि सेकंड हाफ, यानी कि हम कह सकते हैं तकरीबन तकरीबन दिवाली के आसपास इसकी प्रोडक्शन को स्टार्ट करने की इनकी प्लानिंग है। और इन सोलिड स्टेट बैटरीज को जो omega seiki की जो electric थ्री व्हीलर्स है उसमें इस्तेमाल किया जाएगा। उसके अलावा जो अदर्स कंपनीज है जो उनको भी इसकी सप्लाई दी जाएगी। C4V जो कि जैसे मैंने बताया कि मेजर प्लेयर है सोलर स्टेट battery technology में, और इनके पास 10 साल से भी ज़्यादा आर एन डी का एक्सपीरियंस है इन बैटरीज TECHNOLOGY को डेवलप करने के लिए। तो जो ओवरऑल जो डेंसिटी है इन सोलर स्टेट बैटरीज की तकरीबन तकरीबन 400, 400 वाट आवर पर किलोग्राम तक डेंसिटी मिलती है, जो कि, अ, करंट जो लिथियम बैटरीज है उनसे कहीं कहीं ज़्यादा है। दोस्तों ये अपडेट तो इतना ही था, लेकिन वीडियो बंद करने से पहले थोड़ा सा हम एक बार थोड़ा बेनिफिट जान लेते हैं, अ, एडवांटेजेस जान लेते हैं सोलिड स्टेट बैटरीज की लिथियम आयन बैटरीज के मुकाबले। जैसा कि नाम से ही पता लगता है, सॉलिड, सॉलिड स्टेट जो इलेक्ट्रोलाइट है इन बैटरीज का वो सॉलिड स्टेट में रहता है, जबकि लिथियम आयन बैटरीज में लिक्विड इलेक्ट्रोड रहता है, जो कि, अ, किसी कई रीज़न से जिसमें हम कह सकते हैं कि फायर के चांसेस रहते हैं, जबकि यहाँ पर बहुत बहुत रेयर चांसेस रह जाते हैं फायर के। सेफर है यानी कि solid state batteries lithium ion batteries के मुकाबले। जैसे मैंने पहले बताया कि डेंसिटी बहुत ज़्यादा है, तकरीबन डबल, तो ऐसे में रेंज भी ज़्यादा निकल कर आती है। सोलिड स्टेट बैटरी जो भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में इस्तेमाल होते हैं उसमें डेंसिटी ज़्यादा, तो वहाँ पर आपको रेंज भी ज़्यादा मिलेगी। इसके अलावा लाइफ भी तकरीबन तकरीबन डबल है। अगर करंट आपको जो, अ, Oil cooled lithium batteries पर आठ साल की वारंटी मिलती है तो हो सकता है कि सोलिड स्टेट बैटरीज पर आपको सोलह साल की वारंटी मिले, अगर बात करें एज ए डबल लाइफ की। और इतना सब होने के बावजूद भी इसका जो प्राइस है वो ये महंगी नहीं है, ये अफोर्डेबल ही है। उसका सबसे बड़ा रीज़न है कि इसमें जो रेयर मेटल्स हैं वो बहुत कम इस्तेमाल किए गए हैं। तो बिल्कुल दोस्तों ग्रेट न्यूज़ इसको हम कहेंगे और उम्मीद कर सकते हैं कि, कि बहुत जल्द इनकी प्रोडक्शन स्टार्ट होगी। किस स्टेट में प्लांट लगाया जाएगा उससे जुड़ा अपडेट आएगा तो बिल्कुल आपके शेयर आपके साथ शेयर करूंगा सबसे पहले। और यहाँ एक बड़ा सा थम्स अप है omega seiki mobility और सी फोर वी कंपनीज को। आपके क्या विचार हैं अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। फिलहाल आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।